हेलो वीवर्स, वेलकम दू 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 चानल, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास 7 का हिस्ट्री का चाप्टर 5 रूलर्स एंड बिल्डिंग्स के MCQs वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दे चैनल पर दिखाये जाने वाली सभी वीडियो क्लास वाइस डिफरेंट डिफरेंट प्लेइस्ट में गूप की गई हैं और सभी प्लेइस्ट की लिंग आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे तो वहां से जाके आ चली शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो हमारा पहला क्वेशन है ता प्राइवेट मेंशन विद इस्टोरिकल और आर्टीक्ट्ट्रल सिग्निफिकेंस इस नौन एज ऑप्शिन आर पॉम और टैम्पल और हवेली आंसर इस हवेली प्राइवेट मेंशन जिसका इस्ट जिली छे में बड़े-बड़े मैंशन जो की अब तो काफी जर जर हालत में है वो हवेली आज नेक्स क्वेशन इस अन इंप्रेसिव गेट वेट वेट वेल्ट अट फटैपूर सिक्री तो कमेमरेट अकबर्स विक्ट्री ओवर गुजरात ऑप्शिन सार बुलंद और शालिमर गार्डन आंसर इस बुलंद तरवाजा अकबर की जीत के लिए जो कंस्रुक्शन हुआ था उचे कहते हैं बुलंद तरवाजा नेक्स्ट क्वेशन इस हाइब्ड स्टाइल का कंबिनेशन है दूनों का मिक्स्चर है और इसी लिए इसको हाइब्रिड स्टाइल कहा जाता है नेक्स्ट क्वेशन इस अ बी हाइव शेप्ड टावर विच राइज इस अबव गर्भाग रहा इस कॉल्ड आप्शिजा शीखरा गोपुरामा और मंडपाज आंसर इस शीखरा जो टैमपल होते है उनका जो टॉप होता है वो उस एरिया को जो कहा जाता है वो होता है शीखर टैमपल का शीखर कहा जाता है next question is the testimonies to the power and wealth of emperors were options are monuments, carvars, serais or tents answer is monuments सभी जो पुराने जो emperors होते थे उनके द्वारा बनाए गए जितने भी constructions है जिनकी को हिस्टॉरिकल वैल्यू है importance है significance है उनको monuments कहा जाता है next question is ताज महल जो है वो एक मकबरा है ताज महल जो है शाजा ने बनवाया था मुम ताज महल के याद में बनवाया था next question is hushed beast was a tradition of constructing options are mughal gardens, mughal tombs or Indian temples answer is mughal tombs mughal tombs को बनाने का जो tradition है वो hushed beast tradition है next question is mughal gardens were known as char park because of the options are symmetrical division into quarters or surrounding of garden और asymmetrical division of garden answer is symmetrical division into quarters इसलिए उसको चार बाग बोला जाता है that is all for today I hope आपको वीडियो पसंद आयोगी आपको वीडियो कैसे लगी comment box में comment करके जरूर पताएगा अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कर दीजे फ्रेंड्स के साथ में रिलेटिव के साथ में जाह से जादर शेयर कर लीजे अगर चैनल पर पहली ब कि बाद आपको को और को कि डरूरा